Share holding pattern बहुत बढ़िया है भाई, इन्वेस्ट करना चाहिए। और इस प्राइस में स्टॉक अभी मिल रहा है काफ़ी रीजनेबल है और स्टॉक बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। लाल कलर का बटन आपको दिख रहा होगा, उसको क्लिक कीजिए और साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
एक बार दोबारा से आपके लाया हूँ एक अच्छा खासा penny stock जो करंटली 26 पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है और definitely as per chart, as per share holding pattern और कंपनी का बिजनेस के अकॉर्डिंग ये स्टॉक आपको एक अच्छी रिटर्न दिखा सकता है फ्यूचर में। तो जानेंगे हम इस वीडियो के माध्यम से क्या आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ वीडियो में यार कम से कम 10 शेयर कीजिए। मैं चाहता हूँ कि आप 10 शेयर कीजिए। ये शेयर आप व्हाट्सएप के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से या किसी भी एप्लीकेशन के माध्यम से शेयर कर सकते हो। तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ चीज़ें, ठीक है। तो शेयर करना ना भूलना। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं छोटा सा आपको एक अपडेट देना चाहता हूँ। कुछ लोगों के नीचे कमेंट आए थे तो कमेंट का भी मैं एक रिप्लाई कर देता हूँ। बहुत सारी क्वेश्चन है रिगार्डिंग मेरे जो penny stock आपको मैंने दिए हैं उनके ऊपर ही, तो उनका मैं एक बार रिप्लाई करना चाहता हूँ। तो आप चाहो तो वीडियो को अंत तक देख सकते हो या सीधा आप स्किप कर लीजिए। छः सात मिनट के आसपास आपको स्टॉक का नाम और उसके प्रॉफिट एंड लॉस दिख जाएंगे, तो आप वहाँ जाके इसको सीधा स्किप कर सकते हो। तो मैं बता देना चाहता हूँ यामी इन्वेस्टमेंट के बारे में। तीस पैसे के आसपास आ, आप बाय बोला था, चौंतीस पैसे चल रहा है, बारह परसेंट की रिटर्न दे रहा है। अच्छी रिटर्न अभी नहीं दे रहा है, ऑलमोस्ट मतलब वो ये जिस प्राइस हमने बाय किया उसी प्राइस में हमें रिटर्न मिल रहा है। लेकिन सबसे मेन क्वेश्चन ये है कि जो हमने आपको क्वाड्रेंट दिया था, क्वाड्रेंट है ये सिमिलर बिजनेस है इसका जो आपको टाटा टेली कम्युनिकेशन है, तो ये नेक्स्ट टाटा टेली कम्युनिकेशन हो सकता है जो हमें अभी थर्टी वन परसेंट के रिटर्न दे रहा है। अब दोस्तों मार्केट अभी टॉप हाई में चल रही है जैसे आपको पता है, तो अभी देखो चाहो तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो इन स्टॉक्स पे अगर आपने लिए हैं मेरे कहने पर, ठीक है। एक बात बोलूँगा, जो भी चीज़ें अगर आप इस चैनल में देखती हो, ठीक है, तो वो एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए होता है, तो उसको प्लीज़ एक बार रीड कर लीजिए और अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र होगा उससे सलाह लेना ना भूलना। और दोस्तों आपका जो भी सुझाव है नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो। वीडियो अगर पसंद आता तो लाइक करके मोटिवेट कर सकते हो, सपोर्ट कर सकते हो, और डिसलाइक करके भी आप बता सकते हो कि हाँ वीडियो गंदा बना है। मार्केट अभी हाई में चल रही है तो आप चाहो तो यहाँ प्रॉफिट बुक कर सकते हो जिसको करना है, क्योंकि ये स्टॉक डेफिनेटली नीचे गिर सकते हैं अगर मार्केट गिरेगी, मार्केट थोड़ी करेक्ट होगी तो ये भी नीचे गिरेंगे। तो उस समय पैनिक मत क्रिएट करना, ठीक है, कि सर ये नीचे गिर गया वो नीचे गिर गया, नहीं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि मार्केट गिर सकती है यहाँ से, तो भाई अपना प्रॉफिट बुक कर लो जो आपको करना है छोटा मोटा, और एग्जिट हो जाओ। तो भाई ये आप मैं छोड़ता हूँ कि आपको प्रॉफिट बुक करना है या नहीं करना है। और भाई एक और बात बोलूँगा, जो स्टॉक्स मैंने आपको दिए हैं, जो लोग अभी इस चैनल में नए आए हैं, मैं उनके लिए बोल रहा हूँ, और टेंशन मत लो, ये स्टॉक जिस वैल्यू में मैंने आपको दी है, डेफिनेटली जब मार्केट करेक्ट होगी उसी प्राइस के आसपास ये स्टॉक आपको दोबारा मिलेंगे और उसमें आप दोबारा एंट्री कर सकती हो, ठीक है। जब ये दोबारा उस प्राइस में जब मिलेंगे ना, तो मैं आपको खुद वीडियो के माध्यम से अपडेट करूंगा कि भाई ये स्टॉक उस प्राइस में आ चुका है, इसको बाय करके होल्ड कर लो। मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, अरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक नीचे मिल जाएगा, और ट्विटर में भी फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर मैं आपको एक best stock of the month, जो मतलब मंथ की में कौन सा स्टॉक आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है, मैं आपको वो अपडेट कराता रहता हूँ, तो आप डेफिनेटली उसको भी चेकआउट कर सकते हो। आपको पता है ये सब चीज़ें मैंने आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट की है। जो भी स्टॉक अभी आप देख रहे हो, पूरे के पूरे प्रॉपर वीडियोस बनाए, रिसर्च करिए, लॉजिक बताया कि आपको इस स्टॉक को क्यों बाय करना है, ठीक है। उन सब के वीडियोस आपको आप चैनल में देख लेना, विवेक राणा स्टॉक्स मान लेना, विवेक राणा penny stocks मान लेना, आपको मिल जाएंगे। और बहुत सारे ये सब चीज़। तो चलो यार दोस्तों, मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ, स्टॉक के पी एंड एल कैसे, तो एक बार उसका चार्ट एनालिसिस भी देख लेते हैं, share holding pattern और प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे। तो मैं आपको स्टॉक का नाम रिवील कर देता हूँ। तो स्टॉक का नाम देख लो दोस्तों, ये है, ये जो स्टॉक का नाम है वो पैन इंडिया कॉर्पोरेशन लिमिटेड है, ठीक है। bse में ये लिस्टेड है और शायद ये एनएससी में लिस्टेड नहीं है, आप एक बार इसका चेकआउट कर लेना, मेरे हिसाब से नहीं है। ये मैंने मंथली चार्ट खोला हुआ है और यहाँ पर आपको ये भी मंथली चार्ट है, तो मैं आपको इसको समझा देता हूँ कि चार्ट में मुझे क्या नज़र आता है, आप भी एक बार इसको देख लो। तो चार्ट में आपको मैं समझाना देना चाहता हूँ, मैंने कुछ रजिस्टर लाइन ड्रॉ करी है। करंट ये छब्बीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, एक अच्छा बैट बन सकता है छब्बीस पैसे। और एक चीज़ इसमें ऐड करना चाहूँगा दोस्तों, वो ये रहेगी कि दोस्तों मेरी एक रिसर्च मैंने जो निकल, निकली है स्टॉक के ऊपर, वो ये निकल के आई कि ये स्टॉक फ्यूचर में आपको, ये स्टॉक फ्यूचर में आपको पंद्रह पैसे, ये स्टॉक फ्यूचर में आपको पंद्रह पैसे दिखा सकता है। आप सर आप ये कह रहे हो कि छब्बीस पैसे में स्टॉक को बाय ना करूं, नहीं, आप छब्बीस पैसे में स्टॉक को बाय कर सकते हो, पच्चीस पैसे में भी कर सकते हो, चौबीस में भी कर सकते हो, लेकिन सत्ताईस से सत्ताईस तक भी कर सकते हो, सत्ताईस के ऊपर मत करना, ठीक है। लेकिन आप अभी थोड़ी क्वांटिटी अभी बाय करो और फ्यूचर में गलती से अगर आपको कभी पंद्रह पैसे मिलता है, ठीक है, छः महीने बाद या सात महीने बाद, तो आप वहाँ पर भी एवरेज आउट करना। मेरी एक रिसर्च कहती है कि स्टॉक पंद्रह पैसे सोलह पैसे आ सकता है, शायद मैं गलत भी हो सकता हूँ, ठीक है, मैं गलत भी हो सकता हूँ। अगर मैं गलत हो जाऊँ बढ़िया रहेगा। छब्बीस पैसे में बाय करके चल सकते हो चार्ट के हिसाब से। इसके जो अपर रजिस्टेंस है आपको बता देता हूँ, अगर ये स्टॉक पचास पैसे के ऊपर क्लोज कर देता है, ठीक है भाई, पचास पैसे इसका एक तगड़ा रजिस्टेंस है, बहुत प्यारा रजिस्टेंस है। अगर इसने इसके ऊपर क्रॉस कर दिया फिर आपको आसानी से सत्तर पैसे दिखा सकता है। और अगर सत्तर पैसे ही आराम से तब काट लेता है स्टॉक, फिर आगे इसका ऊपर का जो व्यू है हमारा वो थोड़ा बड़ा है, उसको मैं आपको बाद में अपडेट कर दूंगा हमारे ट्विटर चैनल के माध्यम से या टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, या हमारा जो यूट्यूब का कम्युनिटी बॉक्स होता है, टैब होता है, वहाँ के माध्यम से अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो भाई इससे मेरे जो टारगेट रहेंगे आपको टारगेट अपडेट करा देता हूँ। अगर आप अभी बाय करते हो पच्चीस छब्बीस पैसे में, तो भाई अपनी रिसर्च सिंपल है, आप पहले वन एक्स मतलब हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट बुक करोगे, वेट करेंगे हमारे नेक्स्ट टारगेट के लिए जो सत्तर पैसे और एक रुपये तक भी निकल के आते हैं, ठीक है। उसका मैं बताया मैंने आपको, मैं आपको उसको बाद में अपडेट कर दूंगा कि क्या है, ठीक है। तो ये तो हो गई बात चार्ट के माध्यम से। अब आपको मैं दिखाता हूँ उसका मंथली चार्ट। तो मंथली चार्ट देख सकते हो दोस्तों, एक अच्छे खासा डाउन फॉल आया है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। तो मैंने इसमें एक, एक लाइन भी ड्रॉ करी है मंथली चार्ट में, आप देख सकते हो, या आपको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको आसानी हो। देखो तो दोस्तों अगर आप देखोगे ध्यान से, एक लो आपको दिख रहा है, ये लो, और ये जो एक ये लो दिख रहा है, ठीक है, दूसरा लो, ये तीसरा लो यहाँ बनाया इसने। तो अगर तीनों लो को आप मार्क करोगे, चेक करोगे, तो पहला जो लो था, ये वाला पहला लो, इसने सत्रह सत्रह पैसे का लो लगाया था, और ये सेकंड लो जो बनाया था ये अठारह पैसे का लो था, ठीक है, और ये जो थर्ड लो बनाया इसने, ये बनाया उन्नीस पैसे का लो। तो समझ पा रहे हो आप? तो मतलब ये है कि दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बीस तक इसने तीन लो बनाए हैं स्टॉक ने। दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बीस तक इस स्टॉक ने तीन लो बनाए हैं और तीनों लो स्टॉक ने ब्रेक नहीं कर पाया है, और एक हायर लो का पैटर्न ये बना रहा है स्टॉक। तो ये पैटर्न काफ़ी ज़बरदस्त होता है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से भाई सत्रह पैसे, अठारह पैसे, उन्नीस पैसे में किसी बड़े प्लेयर ने इसको बाय किया। बड़े प्लेयर कौन हो सकते हैं आपको पता है, प्रमोटर्स ही होंगे या कोई जो स्टॉक को चलाते वही होंगे। तो भाई सत्रह अठारह उन्नीस पैसे में एक अच्छा पैसा इसमें लगा है। मेरे हिसाब से आप डेफिनेटली इसको चेकआउट करो। अगर आपको ये बीस इक्कीस पैसे में मिलता है तो एवरेज आउट कर लेना, पच्चीस पैसे में मिलता है डेफिनेटली बाय कर लो। तो यार ये तो हो गई इसके बाद चार्ट की। चार्ट में आपको समझ आ गया होगा कि स्टॉक मुझे क्यों पसंद आता है। अब मैं लेके चलता हूँ इसके पी एंड एल की तरफ, इसके profit and loss share holding pattern की तरफ। एक बार हम वो देख लेते हैं, उसके बाद हमें पता चल जाएगा कि स्टॉक हमें बाय करना है नहीं करना है। तो मैं लेके चलिए दोस्तों स्टॉक का एक बार फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं। जो कंपनी का मार्केट कैप है वो साढ़े पाँच करोड़ के आसपास का है, और जैसे मैंने बताया करंट प्राइस छब्बीस पैसे चल रहा है, और इसका हाई लो आप देख देख सकते हो तीस पैसे और उन्नीस पैसे के आसपास का है, मतलब एक मिड में ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो जैसे आपको मैंने बताया स्टॉक अपनी बुक से नीचे ट्रेड कर रहा है। काफ़ी अच्छी बात है कि स्टॉक अपने बुक से काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहा है, तो आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हो। और company is almost debt free, ठीक है। एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों कि कंपनी debt free है, कंपनी अपनी बुक से नीचे ट्रेड कर रही है, तो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट करो, एक आपको फ्यूचर में अच्छी रिटर्न दिखा सकता है।
तो एक बार इसके प्रॉफिट जान लेते हैं। मैंने नए क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे हैं इसके, आप देख सकते हो जून क्वार्टर, मार्च क्वार्टर या सितंबर क्वार्टर। तो देखो नेट प्रॉफिट एक बार देख लेते हैं कैसा रहा इसका। तो दोस्तों नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो मैंने आप जैसे बताया कंपनी को ना ज़्यादा प्रॉफिट होता है ना ज़्यादा लॉस होता है। तो लॉस भी देख सकते हो बहुत नॉमिनल है, 4 लाख के आसपास का लॉस है, 1 लाख के आसपास का लॉस है और 1 लाख के आसपास का प्रॉफिट। तो मतलब ना प्रॉफिट ज़्यादा है बड़ा है, लॉस भी काफ़ी छोटा ही है। तो अगर कंपनी फ्यूचर में अच्छा खासा बिजनेस करती है तो डेफिनेटली स्टॉक रॉकेट हो सकता है। अब मैं लेके चलता हूँ आपको उसके ईयरली प्रॉफिट की तरफ। तो ईयरली प्रॉफिट एक बार आप देख लो। तो मैंने यार देखो ये ईयरली प्रॉफिट खोल रखा है इसके, तो देख सकते हो कि एफ आई ट्वेंटी में इसको 8 लाख के आसपास का प्रॉफिट हुआ था और एफ आई नाइनटीन में इसको 4 करोड़ के आसपास का लॉस था। तो मतलब एक बहुत बढ़िया अच्छी बात है कि कंपनी ने लास्ट ईयर में एक प्रॉफिट शो किया था 8 लाख के आसपास। तो मतलब ईयरली बेसिस में कंपनी प्रॉफिटेबल है। तो भाई डेफिनेटली इसको आप चेकआउट करो। अगर फ्यूचर में कभी भी ये प्रॉफिट देती है 8 लाख से ज़्यादा तो प्राइस में इम्पैक्ट पड़ेगा और प्राइस रॉकेट हो सकता है, ठीक है। तो भाई ओवरऑल स्टोरी प्रॉफिट के हिसाब से ठीक ठाक है, इतनी बेकार भी नहीं है। बाकी एक बार आप चेक कर लेते हैं इसका share holding pattern, वो हमें बतलाएगा कि हमें स्टॉक में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। तो share holding pattern देख लो, उसका share holding pattern बता देता हूँ आपको। तो आप दोस्तों share holding pattern स्टॉक का काफ़ी ज़बरदस्त है। आप देख सकते हो जून में जो प्रमोटर्स ने 45% की होल्डिंग है प्रमोटर्स की, तो एक काफ़ी बढ़िया नंबर है। और दोस्तों बोलना चाहूँगा 1 रुपये का शेयर इन्होंने प्लेज नहीं करा हुआ है, मतलब प्रमोटर की होल्डिंग 1 रुपये की भी प्लेज नहीं है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली आप इसको रडार में रख सकते हो स्टॉक को, ये आपको एक अच्छी रिटर्न दिखा सकता है फ्यूचर में मेरे हिसाब से, ठीक है। डेफिनेटली इसमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट कीजिए थोड़ा बहुत, जो आप दारू सिगरेट सुट्टे में उड़ा देते हो वो आप छोटा मोटा इसमें इन्वेस्ट करके भूल सकते हो, ये आपके फ्यूचर में एक अच्छी रिटर्न दिखा सकता है। तो भाई ओवरऑल स्टोरी इसकी मैं बता देना चाहता हूँ आपको, कंपनी प्रॉफिटेबल है नहीं, इतनी अच्छी प्रॉफिटेबल नहीं है। Share holding pattern बहुत बढ़िया है भाई, इन्वेस्ट करना चाहिए। और इस प्राइस में स्टॉक अभी मिल रहा है, काफ़ी रीजनेबल है और स्टॉक बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपने इतनी देर तक देखा है तो आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। अगर आपने देखा है तो भाई लाइक भी करके जाना, और प्लीज़ अभी तक देख रहे हैं मैं उनसे बात कर रहा हूँ भाई, शेयर कर दो यार वीडियो को। शेयर कहाँ करना है, फेसबुक में करना है, टेलीग्राम में करना है, जहाँ कर सकते हो, व्हाट्सएप में करो, जहाँ करना है वहाँ करो, लेकिन शेयर पक्का करके जाना। और एक लास्ट एक टिप दे रहा हूँ, वो भी निफ्टी के ऊपर, कि मैं आपको एक छोटा टिप एडवाइस दे रहा हूँ। निफ्टी के चार्ट में एक मूविंग एवरेज लगा लेना 88 का, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस में। जब वो मूविंग एवरेज के नीचे डेली में वो क्लोज कर दे ठीक है, आप अपना पोर्टफोलियो या कुछ भी आपके पास है सेल कर देना, ठीक है। अभी पूरा पोर्टफोलियो सेल मत करो, जब उसके नीचे क्लोज कर दे तब कर देना, ठीक है। उसमें आपको दिखेगा कि उसी मूविंग एवरेज में निफ्टी ने एक बार सपोर्ट भी लिया है, जो तो हमारा यही होगा कि जब वो उस मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज करेगा तब मार्केट डेफिनेटली एक क्रैक करेक्शन करेगी। अगर जब तक वो मूविंग एवरेज के ऊपर मार्केट है निफ्टी, तब तक समझ जाओ भाई ये ना एक तरह का ये एक कंसोलिडेशन है, मतलब मार्केट हज़ार पॉइंट ऊपर जाती है तो तीन सौ तीन सौ पॉइंट का करेक्शन करती है, तो वो एक कंसोलिडेशन फेज है बस, ठीक है। जब तक उस मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज नहीं कर देती है तब तक आप अपने सेल मत करना, ठीक है। ये थोड़ा छोटा सा टिप है जिन्होंने वीडियो अंत तक देखा है। चलो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading, peace out.